आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिस करेंगे future indefinite tense की। मैं एक पत्र लिखूँगा। I shall write a letter. मैं एक पत्र लिखूँगा। I shall write a letter. इस tense की पहचान है, लास्ट में आता है गा गी गे, इस तरह से आए तो आपको पहचान जाना है कि ये future indefinite tense का एग्जाम्पल है। We shall go to school tomorrow. हम हम कल स्कूल जाएंगे। तुम एक किताब पढ़ेंगे। अ बुक मतलब कि एक किताब। तुम एक किताब पढ़ोगे। You will read a book. उसके पिता कल दिल्ली से आएंगे। His father will come from Delhi Delhi tomorrow. यह लड़के सोमवार को फुटबॉल का मैच खेलेंगे। These boys will play a football match on Monday. जब भी किसी नाम आता है मंडे, संडे, ट्यूसडे, तो आपको उसके साथ ऑन लगाना है। The boys will play a football match on Monday. मैं कल अलगी अलीगढ़ नहीं जाऊंगा। गा गी गे future indefinite tense. I shall not negative sentence में आपको तीसरे नंबर पे नॉट लगाना है हेल्पिंग वर्ब के बाद। तो हेल्पिंग वर्ब हमारे यहाँ पे शॉल है। I shall not go, कहीं जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह तो वहाँ पे आपको टू लगाना है। गो टू अलीगढ़, देखिए यहाँ पे आ, किसी स्थान जगह का नाम है इसलिए यहाँ पे टू लगाया है। टू अलीगढ़ टुमारो। लड़के दिन में नहीं सोएंगे। The boys will not sleep. Helping verb के बाद नॉट लगाना है। Will not sleep during the day. Day का मीनिंग होता है दिन। तुम पुस्तक नहीं पढ़ोगे। You will not read the book. Book मतलब कि पुस्तक। गा गी गे future indefinite tense. हम कल हॉकी हम कल हॉकी का मैच नहीं खेलेंगे। नेगेटिव सेंटेंस है, तीसरे नंबर पे नॉट लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब के बाद। We shall not play hockey match tomorrow. We का मीनिंग होता है हम। ये जो हम है वो हमारा सब्जेक्ट है। वी मतलब कि हम, सब्जेक्ट। क्या वह तुमको कुछ कलमें देगा? Will he give you some pens. एक से ज़्यादा है इसलिए पेन्स। क्या वह तुम तुमको कुछ कलमें देगा? We have will he give you some pens. क्या वे आम खाएंगे? Will will they eat mangoes. क्या तुम्हारे भाई कल नहीं आएंगे? Will your brother not come tomorrow. देखिए जब भी क्वेश्चन वाला सेंटेंस आता है, क्वेश्चन वाला, तो उसमें हेल्पिंग वर्ब फर्स्ट में लगता है, then बाकी सब कुछ जिससे लगाए थे वैसे ही लगाना है। तो हेल्पिंग वर्ब हमारा विल और शॉल है इससे इस tense में, तो जो भी आपका सेंटेंस मैच करे उसके हिसाब से आपको लगाना है। तो यहाँ पे you your you आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट पहले हेल्पिंग वर्ब फिर subject. Brother not come tomorrow. Tomorrow को मीनिंग होता है कल।
मरिया कौन सा गाना गाएंगी? गा गी गे future indefinite tense. Which song will Maria sing? वह गीत, वह कितने पुस्तक खरीदेंगी? कितने पुस्तक, कितने का मीनिंग होता है how many. How many मतलब कि कितने। वह कितनी बुक्स खरीदेंगी? How many books will he buy? Buy का मीनिंग होता है खरीद, खरीदना, खरीदी करना। हम कल कहाँ जाएंगे? Where shall we go tomorrow? Tomorrow कल, हम कल कहाँ जाएंगे? वेयर का मीनिंग होता है कहाँ। तुम्हारे पुत्र कौन, तुम्हारे पुत्र कौन, पुत्रों को कौन पीटेगा? Will, who will beat your son? Son मतलब कि पुत्र, लड़का, उसको बोलते हैं सन। हु, हु का मीनिंग होता है कौन, एंड बीट, बीट मतलब कि पीटना। वह किसकी मे, मेज तोड़ेगा? Whose table will he break? Whose का मीनिंग होता है किसकी, किसका, किसकी, किसके, हुज। देखिए यहाँ पे जो बहुत इंपॉर्टेंट जो हम डेली यूज़ में यूज़ करते हैं वो सेंटेंस है यहाँ पे future indefinite tense के हिंदी में। राम कल कानपुर जाएगा। राम कल कानपुर जाएगा। Ram will go to Kanpur tomorrow. तुम रविवार को अपने, देखिए यहाँ पे रविवार आ रहा है तो कौन सा भी ऐसा संडे, मंडे, ट्यूसडे कुछ भी आए तो उसके साथ हमेशा आपको ऑन लगाना है, आपको अच्छे से याद रख लेना है। तुम रविवार को अपने दादाजी से मिलने, दादाजी से मिलेंगे। You will meet to his grandfather. Grandfather मतलब कि दादाजी। ऑन संडे। मैं अपना पाठ याद करूँगा, पाठ लेसन करूँगा। Future indefinite tense. I shall learn my lesson. मैं छत पर पतंग उड़ाऊंगा। पतंग को बोलते हैं काइट, उड़ाने को बोलते हैं fly. I will fly kite on my roof. Roof का मीनिंग होता है छत। वह मैदान में हॉकी खेलेंगे। They will play hockey in garden. Garden का मीनिंग मैदान। दे का मीनिंग होता है वे, वह। अब मैं घर जाऊंगा। नाउ, अब का, अब का मीनिंग होता है now. Now I shall go home. अब मैं घर जाऊंगा। मैं, अब मैं घर जाऊंगा। अब मैं घर जाऊंगा। Now I shall go home. विद्यार्थी क्लास में शोर नहीं करेंगे। The students will not make noise in the class. Helping verb हमारा शॉल और विल लगता है इसमें, इसके बाद ही हमको नॉट लगाना है। हर टेंस में अलग अलग हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, आपको ये भी याद रखना है। तो इस टेंस में हेल्पिंग वर्ब है विल और शॉल।
क्या आप यहाँ एक पेड़ लगाओगे? गा गी गे future indefinite tense. Will you put a tree here? मैं खेलने जाऊँगा। I will go to play. तुम बाजार जाओगे। You will go to the market. Ram कल विद्यालय जाएगा। Ram will we go to school. कल हमारे स्कूल में मुख्यमंत्री आएंगे। मुख्यमंत्री का मीनिंग है chief minister. The there will come chief minister और our school tomorrow. मैं अपना पाठ याद करूँगा। I shall learn my lesson. हम पिताजी के साथ सिनेमा जाएंगे। वी, वी का मीनिंग होता है हम, पिताजी father. Shall go to cinema with father. देखिए कहीं से कहीं जा रहे हैं, इसके लिए यहाँ पे टू लगाया है। तुम कल एक पत्र लिखोगे। You will write a letter tomorrow. लिखोगे गा गी गे future indefinite tense. Gopal आज विद्यार्थी नहीं, गोपाल आज विद्यालय नहीं जाएगा। विद्यालय का मीनिंग होता है स्कूल। टुडे, टुडे मतलब कि आज। Gopal will not go to school today. वह अब कहाँ, वह अब कहीं नहीं जाएगा। He will not go anywhere. कहीं नहीं, कहीं नहीं का मीनिंग होता है कहीं नहीं, एनीवेयर, कहीं नहीं, एनीवेयर। नाउ, नाउ का मीनिंग होता है अब। सीता कल अपना पाठ याद नहीं करेंगी। Sita will not learn his lesson tomorrow. कल मेरे पिताजी दिल्ली नहीं जाएंगे। My father will not go to Delhi tomorrow. Parth आज एक गीत सुनाएगा। पार्थ लड़के का नाम है, सब्जेक्ट आज, आज मतलब कि टुडे, एक गीत सुनाएगा। Sing, will sing a song. गा गी गे future indefinite tense. हम, क्या हम बाजार जाएंगे? क्वेश्चन वाला सेंटेंस है, क्वेश्चन वाला, तो इसलिए हेल्पिंग वर्ब फर्स्ट में। Shall we go to market? क्या हम बाजार जाएंगे? विल क्या रजनी गाना गाएंगी? Will Rajni sing a song? क्या तुम मुरादाबाद जाएंगे? मुरा, मुरादाबाद, क्या तुम मुरादाबाद जाएंगे? किसी से, किसी का नाम है यहाँ पे, सिटी का, या तो उसके साथ हम क्या लगाएंगे? टू लगाएंगे। We you will go to Moradabad. क्या तुम विद्या, विद्यालय नहीं जाएंगे? नेगेटिव सेंटेंस है और इसमें आपको क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए तीसरे नंबर पे नॉट आएगा और हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे फर्स्ट में है। तो will you not go to school today? क्या तुम विद्यालय नहीं जाएंगे? क्या तुम विद्यालय नहीं जाएंगे? Will you not go to school today? क्या हम कभी खेलने नहीं जाएंगे? Will you never, कभी, कभी मतलब कि never. We will we never go to for playing.
तुम अपने घर कब जाओगे? When will you go to your house. When, when का मीनिंग होता है कब। When will we go, when will you go to your house. तुम अपने घर कब जाओगे? तुम्हें अंग्रेजी कौन पढ़ाएगा? Who will teach you English. कल राम कहाँ जाएगा? Where will you, where will Ram go. Where का मीनिंग होता है कहाँ। गा गी गे future indefinite tense. तुम किसको अपनी कलम दोगे? हुम, हुम का मीनिंग होता है किसको। Will you give your pen. Pen मतलब कि कलम। तुम अब तुम्हारी कक्षा को गणित कौन पढ़ाएगा? Who will teach maths to your class now. मैं को, मैं कोशिश करूँगा। I will try, या आप इसमें से यूज़ कर सकते हो, इसे भी दोनों ही वैलिड है आई के साथ। आई, I will try भी बोल सकते हैं और I shall try भी बोल सकते हैं। पहले हम मॉडर्न इंग्लिश में ही दोनों मॉडर्न इंग्लिश में विल के साथ लगाते हैं, तो आपको I will try भी बोल सकते हो, I will shall भी, I will, I shall try भी बोल सकते हो। तुम कुछ नहीं करोगे। You will do no, you will do nothing. वह कल आएगा। He will come tomorrow. मैं कल वहाँ जाऊँगा। I will go there tomorrow. हम आपका इंतज़ार करेंगे। We shall wait for you. मैं तुम्हारी मदद अवश्य करूँगा। I will definitely help you. I will definitely help you. Future indefinite tense affirmative sentence है ये, इसके एग्जाम्पल्स देखेंगे। मैं जाऊँगा, I shall go. मैं जाऊँगा, I shall go. हम आएँगे, we shall come. देखिए यहाँ पे ये सब्जेक्ट होता है आई, वी, यू, दे, ये जो होते हैं ये हमारे सब्जेक्ट होते हैं। सब्जेक्ट के साथ हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं। हेल्पिंग वर्ब हमारे हर, हर एक टेंस में अलग-अलग होते हैं। तो इस टेंस में हमारा है शॉल और will, shawl और विल, तो दोनों में से कोई एक लगाना है। I shall try, मैं कोशिश करूँगा। You will forget, तुम भूल जाओगे। I shall try my best, मैं पूरी कोशिश करूँगा। इसमें लास्ट में गा गी गे आए तो पहचान जाना है कि future indefinite tense का एग्जाम्पल है। You will do so, तुम ऐसा करोगे, तुम ऐसा करोगे। हम लोग वहाँ जाएँगे। We shall go there, there वहाँ मतलब कि देयर। She, वो स्वयं इसे करेंगी। She will do itself. जब भी, अ, शी आता है तो समझ जाना है कि लड़की, लड़की के लिए है, यूज़ होता है। हिमसेल्फ मतलब कि स्वयं। I shall go with him, मैं उसके साथ जाऊंगा। We shall wait for you, मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा। वी का मीनिंग होता है हम, हम आपकी प्रतीक्षा करेंगे। He will do it himself, वो खुद कर लेगा।
हम तुम्हारी मदद करेंगे। We shall help you. वे लोग मदद करेंगे। They will help me. मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। I shall wait for you. मैं कल तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। I shall wait for you tomorrow. वे लोग कल यहाँ आएँगे। They will come here tomorrow. तो इस तरह से हो रहा है इसका। देखिए, मैं अवश्य आऊँगा। I shall definitely, जब अवश्य होता है तो उसको हम बोलते हैं डेफिनेटली। मैं अवश्य आऊँगा। I shall definitely come. वे लोग ज़रूर आएँगे। ज़रूर, ज़रूर को भी हम डेफिनेटली बोल सकते हैं। They will definitely come. वे ज़रूर वहाँ जाएँगे। He will definitely go there. तुम्हें, तुम, मैं तुम्हें अवश्य हराऊँगा। I shall definitely defeat you. आज ज़रूर बारिश होंगी। जब भी बारिश होती है, बारिश के साथ हम इट लगाते हैं पहले में। It will definitely rain today. हम अवश्य जीतेंगे। We shall definitely win. तुम अवश्य पास हो, पास करोगे। You will definitely pass. मैं उसे अवश्य मारूँगा। I shall definitely beat him. जब मारना होता है, मारते हैं किसी को तो उसको बीट बोलते हैं। ठीक है, हम ज़रूर आएँगे। ओके, ओके मतलब कि ठीक। We shall definitely come. We का मीनिंग होता है हम। We shall definitely come. मैं, मैं काम अवश्य पूरा करूँगा। आई, आई का मीनिंग होता है मैं। I shall definitely complete the work. Work का मीनिंग होएगा काम। future indefinite tense में अब नेगेटिव सेंटेंस देखेंगे। नेगेटिव सेंटेंस में आपको याद रखना है तीसरे नंबर पे नॉट लगेगा, या तो फिर आप ऐसे जान सकते हो कि जो हेल्पिंग वर्ब होता है उसके बाद आपको नॉट लगाना है। तो देखिए, I shall not go there, मैं वहाँ नहीं जाऊँगा। तुम कुछ नहीं करोगे। You will not do anything. कुछ नहीं, एनीथिंग। वह तुम्हें गाली नहीं देगा। He will not abuse you. Abuse, abuse मतलब गाली। तुम कहीं नहीं जाओगे। You will not go anywhere. कहीं नहीं जाएँगे, एनीवेयर। वे लोग कल नहीं आएँगे। They will not come tomorrow. वे लोग कल नहीं आएँगे। They will not come tomorrow. वह खाना नहीं बनाएँगी। अब खाना कोई बना रहा है तो इसमें नेगेटिव सेंटेंस है, वे खाना नहीं बनाएँगे। लड़की है, she will not cook. लड़की है इसलिए शी लगाया है यहाँ पे। वो कुछ नहीं करेगा। He will not do anything. मैं तुम्हारी मदद करूँगा। I shall I shall not help you. मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगा, इसलिए नॉट. मैं उसको काम नहीं करूँगा। मैं उसका काम नहीं करूँगा। I shall not do his work. उसका काम मतलब कि लगाएँगे, इसीलिए हिज लगाएँगे। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। I shall not wait for you. Negative sentence है, मैं तुम्हारा इंतज़ार नहीं करूँगा। I shall not wait for you. तुम नहीं आओगे। You will not come. मैं उसे नहीं बताऊँगा। I I shall not tell him. मैं कोई काम नहीं करूँगा। I shall not do any work. तुम अपने जीवन में कुछ नहीं करोगे। You will you will not do anything in your life.
मैं तुमसे कभी नहीं बात करूँगा। I shall never talk to you. मैं तुम्हारे बारे में उसे कुछ नहीं बताऊँगा। I shall not tell tell him anything about you. Future indefinite tense interrogative sentence example in Hindi. इसमें क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब जो होता है वो फर्स्ट में आता है, लास्ट में आपको देखना है क्वेश्चन मार्क होगा, तो इसमें आपको हेल्पिंग वर्ब फर्स्ट लगा देना है। Will he not come, क्या वह नहीं आएगा। Will you not go, क्या क्या तुम नहीं जाओगे। Will he not work, क्या वह काम नहीं करेगा। Will you go somewhere, क्या तुम कहीं जाओगे। Will you recognise him, क्या तुम उसे पहचानोगे। Will you forget him. देखिए जब भी आप टेंस पढ़ रहे होते हैं इसमें कुछ कुछ ऐसे सेंटेंस छोटे छोटे वर्ड्स होते हैं, आपको वो भी याद करते जाना है। जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको ये याद होते जाएगा, इसलिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, तो प्रैक्टिस आपको करते जाना है। देखिए यहाँ पे will you forget him, तो फॉरगेट का मीनिंग होता है भूलना, क्या तुम उसे भूल जाओगे। गा गी गे future indefinite tense, क्या तुम खेलने नहीं जाओगे। Will you not go to play, क्या वो आप लोग कहीं जाओगे। Will you go somewhere, कहीं जा रहे हो तो समवेयर। क्या तुम मुझे कुछ दोगे। Will you give me something, कुछ देना हो तो समथिंग। क्या तुम मेरे यहाँ नहीं आओगे। Will you not come to me. क्या आप मेरी बात नहीं सुनोगे। Will you not listen to me. क्या तुम उसे सहायता नहीं करोगे। Will you not help him. Will you not wait for me, क्या तुम मेरा इंतज़ार नहीं करोगे। क्या तुम परीक्षा नहीं दोगे। Will you not appear to at the examination. Future indefinite WH question, WH question मतलब कि फर्स्ट में आपको देखने में आएगा कि जो फर्स्ट में है डब्ल्यू एच वर्ड्स वाले क्वेश्चन वाले सेंटेंस है, वर्ड है, तो आपको डब्ल्यू एच क्वेश्चन होता है। और उसके बाद आपको हेल्पिंग वर्ब लगाना है, विल या शॉल। देखिए विल या शॉल लगा सकते हो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब। उसके बाद बाकी का सेंटेंस जैसे लिखते हैं वैसे लिख देना है। What will you do, तुम क्या करोगे। गा गी गे future indefinite tense. Where will you come, वो लोग कहाँ जाएंगे। वेयर का मीनिंग होता है कहाँ। Why will you not come, क्या देखिए जब भी इसमें देखिए डब्ल्यू एच क्वेश्चन है तो आपको जो ये फर्स्ट में when, where, how, हुम ये जो होते हैं वो अच्छे से याद कर लेना है, तो फिर आपको ये थोड़ा सा हार्ड नहीं जाएगा याद करने में, पढ़ने में भी और प्रैक्टिस में भी। तुम क्यों नहीं जाओगे। Why will not go. तुम कब मोबाइल खरीदेंगे। When will you buy a mobile. क्या वो क्या बोलेंगे। What will you say. अब तुम क्या करेंगे। Now what will you do. अब तुम कहाँ जाओगे। Now where will you go.
अब वह वहाँ कहाँ ठहरेंगे? Where will you stay there. तुम कब मेरे पास तुम मेरे कब तुम कब मेरे पैसे वापस करेंगे? When will you return my money. देखिए इसमें डेली यूज़ के सेंटेंस में भी आपको यही मिल देखने को मिल जाता है। तो इस प्रैक्टिस में आपको सब सेंटेंस डेली यूज़ वाले भी याद हो जाएंगे। देखिए जब हम किसी को बोलते हैं तुम कब मेरे पैसे वापस करोगे, तो आपको इस तरह से बोलना है When will you return my money. तुम मेरे पैसे कब वापस करोगे। तुम कब मेरी मदद करोगे? When you when will you help me. तुम क्यों नहीं काम करेंगे? Way why will you not work. तुम क्यों क्यों नहीं खाना बनाओगी? Why will you not cook. तुम मेरे तुम मेरे यहाँ क्यों नहीं आओगी? गा गी गे future indefinite tense. जब भी यही आए तभी आपको हेल्पिंग वर्ब में विल और शॉल का यूज़ करना है। गा गी गे आए लास्ट में तभी आपको विल और शॉल लगाना है। Why will you not come to me. तुम मेरे यहाँ क्यों नहीं आए? वह कैसे कहीं और जाएगा? How will you go somewhere else. तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम और प्रैक्टिस करेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही।